Welcome to my channel mobile mining. हमारे मोबाइल माइनिंग चैनल पर आप सभी का स्वागत है।
हेलो फ्रेंड्स, यदि आप लोग CCL के बारे में यानी कि CCL के बारे में डिटेल्स, इंट्रोडक्शन, Coal रिजर्व, कितने Coal फील्ड्स हैं और साथ ही साथ कितने एरियाज़ हैं और कितने माइंस में CCL के अंतर्गत में कितने माइंस आते हैं, उन सभी के बारे में तो उसका वीडियो ऑलरेडी यूट्यूब पे अपलोड है, मेरे चैनल पे जाकर के वहाँ से देख सकते हैं। और यदि आप लोग को नहीं मिलता है तो मैं इस वीडियो को इस वीडियो के आई बटन पे दे दूंगा, तो वहाँ से आप जाकर के देख सकते हो। इस वीडियो में हम लोग CCL यानी सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड का annual report 2019-20 का जो भी analyse है, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स एग्जाम के लिए, वो हम लोग देखेंगे। चूँकि जो annual report रहता है उसमें बहुत सारे डिटेल अकाउंट्स रहते हैं फाइनेंशियल ईयर के, तो वो सभी से हम मैंने analyse करके जो इम्पोर्टेंट हो सकता है वही सब पॉइंट हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अभी तो सबसे पहले जो जिस समय annual report जारी किया गया था तो उसमें जो CCL के सीएमडी थे वो गोपाल सिंह थे, पर अभी जो सीएमडी है पीएम प्रसाद, यानी उनका जो फुल नेम है पोल्लावरपु मल्लिकार्जुन प्रसाद है। इसके बाद हम लोग बोर्ड ऑफ डायरेक्टर देख लेते हैं सीएम जो कि CCL के सीएमडी पीएम प्रसाद, फिर director finance N K Agarwal, director technical जो ऑपरेशन वीरेंद्र कुमार श्रीवास्तव और डायरेक्टर पर्सनल विनय रंजन जो कि mcl में पूछा भी गया था, डायरेक्टर पर्सनल mcl का। इसके बाद डायरेक्टर प्रोजेक्ट एंड प्लानिंग जो है भोला सिंह। इसके बाद यहाँ पे और भी मेंबर्स को देख सकते हैं। फिर एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे आता है लास्ट में, कंपनी का सेक्रेटरी कौन है, तो ये आ, मिस्टर रवि प्रकाश। इसके बाद हम लोग देखते हैं जो CCL के पास जो टोटल एरियाज कितना है, तो शायद पता भी होगा, टोटल तेरह एरियाज है। एरिया है अरगड्डा एरिया, बरकासियाल एरिया, फिर यहाँ पे देख सकते हैं Kujju area, Rajrappa area, Hazaribagh, B N K यानी Bokaro and Kargari area, Dhori area, Kathara area, Giridih area, N K यानी north Karanpura area, Piparwar area, Rajhara और लास्ट में है मगध अम्रपाली एरिया। मगध अम्रपाली एरिया ये जो है सो सबसे लेटेस्ट एरिया नहीं है, बल्कि सबसे लेटेस्ट जो बाद में बना है वो है गिरिडीह एरिया। इसके बाद आगे हम लोग बढ़ते हैं, यहाँ पे जो देख सकते हैं जो प्रोडक्शन है 2019-20 का CCL का इकतीस मार्च तक का यहाँ पे दिया हुआ है टोटल। वैसे तो 2012 से ही यहाँ पे प्रोडक्शन दिया है, तो इसको आप यदि देखना चाहो, कंपैरिजन करना चाहो तो कर सकते हो। तो टोटल प्रोडक्शन जो रहा है छियासठ दशमलव eight eight nine million ton का रहा है। इसके बाद ओवर बर्डन रिमूवल का टोटल एक सौ तीन दशमलव तीन पाँच छः मिलियन क्यूबिक मीटर का रहा है। इसके बाद आगे हम लोग बढ़ते हैं, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट उतना नहीं है। एवरेज मैन पावर का जो कि यहाँ पे इन्होंने दिया है अड़तीस हज़ार छः सौ पंचानवे का मैन पावर इकतीस मार्च तक का। आप यहाँ पे डाटा देख सकते हो, प्रत्येक साल जो है मैन पावर घट रहा है। इसके बाद देखते हैं हम लोग ओ एम एस यानी आउटपुट पर मैन शिफ्ट जो है ओवरऑल दोनों को मिला करके आठ दशमलव चार नौ टन का है। इसके बाद फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं, यहाँ पे ओ एम एस का भी एक ग्राफ दे के रखा हुआ है। फिर हम लोग बात करते हैं टारगेट का, जो कि 19-20 का कितना टारगेट था, तो टोटल जो टारगेट था 77 मिलियन टन का टारगेट था, पर वो अचीव नहीं हुआ। फिर ओ बी आर जो भी ओवरबर्डन रिमूवल है वो 108 मिलियन क्यूबिक मीटर था, वो भी अचीव नहीं हो पाया। इसके बाद जो O M S eight point five six ton पर जो एक्चुअल है, यानी कि जो इन्होंने किया आठ दशमलव चार नौ टन का। फिर प्रोडक्शन का यहाँ पे एक ग्राफ भी दिया हुआ है। अब हम लोग कोकिंग कोल वॉशरीज का देखते हैं, जो टोटल CCL के पास कोकिंग कोल का वॉशरीज है चार है, शायद आप लोग को पता भी होगा। यहाँ पे आप देख सकते हो कथारा, स्वांग, रज रजरप्पा और केदला, इन चारों का यहाँ पे प्रोडक्शन के हिसाब से भी यहाँ पे यूटिलाइजेशन देख रखा है। फिर नॉन कोकिंग कोल वॉशरीज जो है तीन दिया हुआ है और तीन है भी जो पीपरवार, गिद्दी, करगली में है और उसका भी प्रोडक्शन लाख टन के हिसाब से यहाँ पे दिया हुआ है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं जो ऑफ टेक का है, तो सबसे ज़्यादा जो ऑफ टेक यानी डिस्पैच जो किया जाता है रेल से किया जाता है, उसका भी यहाँ पे आप डाटा को देख सकते हो। इसके बाद आगे हम लोग बढ़ते हैं, जो कि यहाँ पे एक ग्राफ देख के रखा है जो कोल का डिस्पैच होता है और यानी कि यूज़ कहाँ पे सबसे ज़्यादा होता है, तो पावर सेक्टर, फिर स्टील सेक्टर और फर्टिलाइज़र इत्यादि। इसके बाद जो हेम है, यहाँ पे opencast का हेम कितना यूटिलाइज करता है, कितना अवेलेबल है CCL के पास, तो यहाँ पे एक इसका उन्नीस, अठारह उन्नीस का और उन्नीस बीस के साथ भी यहाँ पे डाटा दिया हुआ, आप इसको भी देख सकते हो। फिर आगे हम यहाँ पे CCL के कुछ टर्न ओवर्स वगैरह दिए हुए हैं। फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं पॉपुलेशन ऑफ हेम या फिर जो परफॉर्मेंस ऑफ हेम, जो हेवी अर्थ मूविंग मशीन है CCL के पास टोटल कितना है, तो यहाँ पे दो उन्नीस बीस सात अट्ठारह उन्नीस का भी डाटा दिया हुआ है। तो सोवेल जो है टोटल पंचानवे है, डंपर तीन सौ छियासठ, डोजर एक सौ चौंसठ और ड्रिल मशीन जो है सो एक सौ अट्ठारह। टोटल जो है सो H E M M C C L के पास सात सौ तैंतालीस है और यहाँ पे इकतीस मार्च दो हज़ार उन्नीस तक कर दिया जो कि आठ सौ पाँच था। इसके बाद आगे हम लोग बढ़ते हैं। CCL ने यहाँ पे चार साल का प्रोजेक्टेड जो टारगेट रखा है, यानी कितना प्रोडक्ट वो प्रोडक्शन वो कर सकता है, तो बीस इक्कीस का छियासी मिलियन टन, इक्कीस बाईस का एक सौ दो मिलियन टन, बाईस तेईस का एक सौ सत्रह मिलियन टन, तेईस चौबीस तक का इन्होंने दे के रखा है कि इतना प्रोडक्शन हम करेंगे। एक सौ पैंतालीस मिलियन टन का भी इन्होंने दे के रखा है, पर कितना प्रोडक्शन इन्होंने ये करेगा ये तो आने वाला समय ही हमें बताएगा। इसके बाद आगे हम लोग देखते हैं यहाँ पे एक सेफ्टी परफॉर्मेंस, यानी कितना इन्होंने एक्सीडेंट हुआ कितना नहीं हुआ, तो सबसे जो है सो फर्टिलिटीज़ या फिर फटल एक्सीडेंट तो जीरो रहा उन्नीस बीस में, यानी बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस रहा। सिर्फ सीरियस जो एक्सीडेंट हो चार एक्सीडेंट हुए हैं। फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं यहाँ पे देख सकते हैं जो स्टेटूटरी मैन पावर जो कितना मैन पावर तो एक सौ अट्ठासी मैन पावर mining sirdar लोग का जो अपॉइंटमेंट हुआ था कुछ दिन पहले ही, एक साल लगभग शायद हो गया तो इतना अपॉइंटमेंट हुआ है। फिर 83 इलेक्ट्रीशियन और डिपार्टमेंटल इलेक्ट्रीशियन भी रखे जा चुके हैं। और अभी जिसका आप लोग तैयारी कर रहे हैं, जिसके लिए पढ़ अभी आप पढ़ रहे होंगे शायद, तो उसका जो टोटल पोस्ट कितना है इसमें 75 पोस्ट है, जो कि जूनियर overman का है, तो ये भी यहाँ पे इन्होंने मेंशन करके रखा हुआ है। अब आगे की ओर हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ पे जो पर्सनल मैनेजमेंट है, यानी कितना मैन पावर की बात कर रहा है, तो एग्जीक्यूटिव, सुपरवाइजरी, स्किल, अनस्किल, कितना टोटल मैन पावर यहाँ पे है, तो वो भी इन्होंने यहाँ पे मेंशन करके रखा है, उसको भी देख सकते हो। यहाँ ग्राफ भी देख सकते हो किस प्रकार यहाँ पे मैन पावर प्रत्येक साल के हिसाब से घट रहा है। फिर यहाँ प्रोडक्शन दिया हुआ है, इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं। फिर आगे हम लोग देखते हैं जो स्किल डेवलपमेंट है, CCL इसके साथ साथ मतलब कोयले को निकालने के साथ और भी कुछ काम करती है। तो स्किल डेवलपमेंट में सबसे पहले है भुरकुंडा टेक्निकल ट्रेन, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है, जो कि ट्रेनिंग करवाती है स्टूडेंट लोग को। फिर आगे आता है मल्टी स्किल डेवलपमेंट सेंटर है। फिर और भी जो भी ओरिएंटेड ट्रेनिंग होता है, जैसे driving, beautician, computer, mobile repairing वगैरह जो भी और ट्रेनिंग्स होते हैं CCL के द्वारा करवाया जाता है। फिर है यहाँ पे आप एक फ़ोटो देख सकते हो, संपूर्ण विकास केंद्र इन्होंने खोल के रखा है, जहाँ पे ट्रेनिंग या फिर कोई भी इन बढ़ावा देने के लोगों को कुछ आगे करे तो उसके लिए ये भी योजनाएं चलाती रहती है। फिर इसकी डेवलपमेंट सेंटर एक जौनहा में भी है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि यदि आप इस वीडियो का pdf को download करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा कर के वहां मैं इस pdf का लिंक मैं दे दूंगा, तो वहां से जाकर download कर सकते हैं। साथ ही साथ मेरा मेरा जो telegram का चैनल है तो उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और उस telegram चैनल पर मैं इस वीडियो का जो pdf है वहाँ पर भी इसका लिंक दे दूँगा, वहाँ से भी आप जा कर के download कर सकते हो और हमें सपोर्ट भी कर सकते हो। फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं, CCL के पास जो Coal रिजर्व है पूरे इंडिया का, वो यहाँ पे आप देख सकते हो पैंतालीस हज़ार छियालीस मिलियन टन का टोटल है, जिसमें कोकिंग Coal का जो प्रूव्ड है, इंडिकेटेड इंफ्रारेड यहाँ पे टोटल के साथ में यहाँ पे देख के रखा है। कोकिंग Coal का इतना है, फिर नॉन कोकिंग Coal का भी यहाँ पे दे के रखा है। फिर बात करते हैं जो टोटल इंडिया का जो एक अप्रैल, ये डाटा जो है एक अप्रैल 2019 तक का ही है, टोटल तीन सौ छब्बीस दशमलव चार नौ बिलियन टन का इंडिया का यहाँ पे जो है सो जियोलॉजिकल रिसोर्स के हिसाब से यहाँ पे डाटा दिया हुआ है। फिर ये जो है सो टोटल इंडिया झारखंड का जो CCL का Coal रिजर्व तेरह दशमलव एट परसेंट है टोटल इंडिया का। फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग, Coal का डिमांड है सबसे ज़्यादा CCL Coal का, वो पावर सेक्टर में सबसे ज़्यादा यूज़ होता है या फिर इसका डिमांड होता है। लोग यहाँ पे देखते हैं जो भी छियासठ दशमलव एट एट नाइन मिलियन टन का जो प्रोडक्शन इन्होंने किया है, टोटल इंडिया का जो प्रोडक्शन होता है तो उसमें से ये जो इसका जो प्रोडक्शन है 11.11 परसेंट रहा है, यानी कि कुछ ठीक ठाक ही बोल सकते हैं, अच्छा ही प्रोडक्शन है। फिर आगे हम लोग जो देखते हैं Coal का जो डिस्पैच है तो यहाँ ऊपर भी दिखाया जा चुका है जी, पावर सेक्टर में सबसे ज़्यादा जो है सो Coal का यूज होता है, लगभग सिक्सटी सेवन मिलियन टन। इसके बाद आगे हम लोग बढ़ते हैं प्रोडक्टिविटी का, तो प्रत्येक फाइनेंशियल ईयर के हिसाब से यहाँ पे ओ एम एस जो है सो ये भी इन्होंने यहाँ पे देख के रखा है। फिर परफॉर्मेंस की बात करते हैं तो ये ग्रोथ कितना प्रत्येक साल जो है सो कितना परसेंट ग्रोथ कर रहा है या फिर ग्रोथ घट रहा है, तो यहाँ देखते हैं percent growth over last year, ये पिछला साल तो घट चुका है ओ एम एस का। फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं, यहाँ पे जो होल्डिंग कंपनी सी, ccl जो है सो कोल इंडिया के अंदर आती है, तो वो होल्डिंग कंपनी है। सिस्टर कंपनीज यानी जैसा E C L, sorry C C L जो है उस टाइप से जो टोटल कंपनीज है तो सा, सात कंपनीज है यहाँ पे आप देख सकते हो। यानी बोल बोल सकते हैं कि जो कोल इंडिया का सब्सिडरी है टोटल आठ कंपनी, यहाँ पे सात जो है साथ ही साथ एक ccl. इसके बाद जो सब्सिडरी कंपनी ccl का एक subsidiary company Jharkhand central railway जो है सो ये सब्सिडरी बोल सकते हैं ccl का है। फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं जो सेंट्रल हॉस्पिटल है टोटल यहाँ पे चार नम टोटल चार सेंट्रल हॉस्पिटल्स है। गांधीनगर रांची में है, सेंट्रल हॉस्पिटल रामगढ़ में है, फिर धोरी में है, नॉर्थ करणपुरा में, ये चार जो है सो सेंट्रल हॉस्पिटल ccl ने खोल के रखा हुआ है। और यहाँ पे रीजनल हॉस्पिटल्स भी दे के रखे हैं, इसका जो टोटल कितना है पांच रीजनल हॉस्पिटल भी है और एरियाज भी दस हॉस्पिटल्स है और इसका पूरा डिटेल्स भी दे के रखा है, कितना बेड की कैपेसिटी है इत्यादि इत्यादि। फिर आगे हम लोग बात करते हैं जो चूरी अंडरग्राउंड माइंस है, तो वहाँ पे सबसे पहले जो कंटिन्यूअस माइनर जो लगाया गया है ये 24 मार्च 2019 को ही लगाया था, तो ये भी इन्होंने यहाँ पे मेंशन करके रखा है। फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं, कोल का प्रोडक्शन करने में, फिर कोल का ट्रांसपोर्ट करने में, साइडिंग में रखने में, जैसे कामों को करने से डस्ट का बहुत ही फॉर्मेशन होता है, तो इससे बचने के लिए ccl भी वाटर स्प्रिंकलर जैसे जो भी साधन होते हैं डस्ट से बचने के लिए वो भी यूज़ करती है। डस्ट को कंट्रोल करने के रेलवे साइडिंग में इन सभी इन सभी चीज़ों का जो है सो उपयोग करती है, यहाँ पे आप देख सकते हो। फिर आगे जो है सो ccl के पास इंटरले इंटरनेट की भी जो है सो प्रत्येक एरियाज में सुविधा रखी गई, साथ ही साथ में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग का भी व्यवस्था है। प्रत्येक जो ट्वेल्व एरियाज है इसके साथ में जो भी वर्क वर्कशॉप है वहाँ पे भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की व्यवस्था है, स्मार्ट क्लासेस जैसी व्यवस्था भी उपलब्ध करवाती है। और टोटल जो वर्कशॉप है ccl के पास यहाँ पे देख सकते हैं एक ही सेंट्रल वर्कशॉप है बारकाकाना में, और पांच जो है सो रीजनल वर्कशॉप है भुरकुंडा, तापिन नॉर्थ, तीसरा डकरा और जगन जंगंडी सॉरी जरंडी, और पांचवा जो है सो वर्कशॉप गिरिडीह में है। और फिर लास्ट में यहाँ पे एक जो भी डाटा दिया हुआ है ये कितना एक्ट यूज होता है माइनिंग में, ये ccl का annual report में ही दिया हुआ था, तो यहाँ पे आप इस चीज़ को भी देख सकते हो। एग्जाम पर्सपेक्टिव से उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पर आप इसको जान जानोगे तो ही अच्छा है। यहाँ पे लगभग बहुत सारे एक्ट रूल जो रेगुलेशन है वो सभी का यहाँ पे नाम दिया हुआ है। तो दोस्तों यदि मेरा वीडियोस अच्छा लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही साथ अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कीजिए। THANKS FOR WATCHING. जय हिंद।